हेलो गाइस, मेरा नाम है रवि, स्टडी ग्लो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आपको पता है कि गर्मी बहुत तेज़ी से पड़ रही है, दिल्ली में भी 50 डिग्री सेल्सियस पहुंच चुका है, यहाँ भी दोस्तों गर्मी बहुत है और मैं आपको क्या बताऊं कि सोना एकदम मुश्किल हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे हेडलाइन समझते हैं कि climate change cause 26 extra days of extreme heat globally, यानी कि Climate change की वजह से पूरी दुनिया ने 26 दिन एक्स्ट्रा हीट वेव्स यहाँ पे झेला है। पूरी दुनिया की यहाँ पे बात हो रही है, सिर्फ भारत की बात नहीं हो रही है। और दोस्तों ये किस वजह से हुआ है? ये सिर्फ Climate change की वजह से हुआ है, ऐसा ये माना जा रहा है। दोस्तों जब भी हम क्या करते हैं, अगले साल का हम क्या करते हैं, जो गर्मी बताते हैं या गर्मी ज़्यादा है या कम है, हमारे पास क्या होता है, एक बेस लाइन होता है, ठीक है। उस बेस लाइन के बिहाफ पे हम क्या करते हैं, बताते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए कि आप क्लास टेन तक पढ़ाई करते हैं, तो आपका जो बेस लाइन मार्क्स है, यानी कि मुझे इतना चाहिए ही चाहिए, मार्क्स कैसे निकालेंगे आप, 10 साल का क्या करेंगे, जो परसेंट है आपका उसको ले लेंगे, उसका एवरेज निकाल लेंगे, तो क्या होगा, वो आपका बेस लाइन हो गया। भैया मेरा ऑन एवरेज 80% आता है, किसी में 85 था, किसी में 75 था, लेकिन जब मैंने जोड़ के निकाला तो मेरा 80 आया है, यानी कि मेरा इतना मिनिमम तो होना ही चाहिए, ठीक है। अब मान लीजिए 11 में आप जाते हैं तो वहाँ पे आपके 90% आते हैं, तो आप ये कहते हैं कि भैया मेरा इस बार जो मार्क्स था मेरे बेस लाइन से 10% यहाँ पे ज़्यादा आया है, ठीक है। तो ये होता है। तो सेम चीज़ दोस्तों यहाँ पे जो बेस लाइन यहाँ पे निकाला जाता है हीट वेव के लिए, आप देखेंगे यहाँ पे एक संस्था है जिनका नाम है Red Cross Red Crescent Climate Centre, ठीक है। ये एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जिनका काम ही यही है, ठीक है, इस ग्लोबल वार्मिंग, ग्लोबल वार्मिंग के बारे में रिसर्च करना, इन सब चीज़ों के बारे में देखना, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों इन्होंने ये डेटा निकाला है। अब दोस्तों अगर आप देखेंगे इन्होंने जो डेटा निकाला है कब से निकाला है, 1991 से लेके, ठीक है, 1991 से लेके 2020, यानी कि लगभग लगभग 20 साल का इन्होंने क्या किया, डेटा लिया, उसका एक बेस लाइन निकाला। और बेस लाइन निकालने के बाद दोस्तों क्या हुआ, मान लीजिए कि इन्होंने, इनके पास था कि एन डेज हीट वेव्स पड़ते थे, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों इन्होंने क्या किया, कंपेयर किया है 15 मई 2023 से लेके 15 मई 2024 तक, ठीक है। अगर ये जून जुलाई तक जाते तो ये और होता, क्योंकि इस बार गर्मी बहुत पड़ रही है। तो यहाँ पे दोस्तों जब इन्होंने इसे कंपेयर किया तो इनको पता चला कि जो पिछले गर-, जो पिछले साल गर्मियाँ पड़ रही थी या इससे पिछले साल पड़ रही थी, ठीक है, 1991 से लेकर 2020 के बीच में, उसमें क्या हुआ दोस्तों कि जो ग्लोब, जो लोग हैं उन्होंने 26 दिन, ठीक है, 26 दिन एक्स्ट्रा इन्होंने गर्मी झेली है, यानी कि एक महीना एक्स्ट्रा गर्मी पड़ा है। आप कल्पना करिए कि जो एग्रीकल्चर का काम करते हैं, जो खेती करते हैं, या ऐसे चीज़ें जो मानसून पे डिपेंड करती हैं, क्या हाल होगा उनका, वो किस प्रॉब्लम से जूझ रहे होंगे, क्या होगा, ठीक है।
क्योंकि यहाँ इंसान जो कमरे में बैठा है, जो कूलर लगा के बैठा है, लाइट चली जाती है तो हालत इतनी ख़राब हो जाती है, वो बर्दाश्त। लेकिन आप सोचिए कि जिनकी पूरी लाइफ उसी पे ही डिपेंड है, वो कैसे होगा और किस वजह से हो रहा है ये? ग्लोबल वार्मिंग की वजह से, Climate change की। अब कौन करता है ये? इंडस्ट्रियलिस्ट जो बहुत ऐसे बड़े बड़े काम करते हैं, वही लोग ये करते हैं, ठीक है। गवर्नमेंट, आपने देखा होगा बहुत बार दोस्तों क्या होता है कि संस्थाएँ मिलती हैं, गवर्नमेंट आके इस पर डिस्कस करते हैं, अलग अलग देश के लीडर आते हैं, डिस्कस करते हैं, लेकिन सवाल ये है कि आखिर कब तक डिस्कस, इसका कुछ तो होना चाहिए, कुछ तो टेम्परेरी सोल्यूशन होना चाहिए, कुछ तो ऐसा हो कि जिससे कुछ तो सोल्यूशन निकले। ठीक है, हम लॉन्ग टर्म में हम करेंगे, लेकिन अभी जो अभी जो प्रॉब्लम आ रही है, जो लगातार हीट वेव्स आ रहे हैं, इस पर कुछ तो होना चाहिए। क्या वैज्ञानिक कर सकते हैं? तो इस क्लास में डिस्कस भी, डिस्कस भी करेंगे कि आखिर हम क्या कर सकते हैं, इसको भी हम यहाँ पे देखेंगे। लेकिन दोस्तों पॉइंट पे चलते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आप देखेंगे कि यूरो, यूरोप ने क्या किया था, 2023 को सबसे गर्म साल माना था, लेकिन फिर आता है 2024, यहाँ पे आप देखेंगे 31 डे कई कई जगह पे क्या था दोस्तों, लगभग यहाँ पे आप देखेंगे six point three billion people, जिसमें 80% लोग ऐसे हैं जिन्होंने क्या किया है, 31 दिन एक्स्ट्रा हीट वेव्स झेला है। जो हम बात कर रहे थे वो ग्लोबल की बात थी, लेकिन अगर 80% लेंगे तो ये था। अब दोस्तों इसमें आप देखेंगे कि 76, ठीक है, स्ट्रीम वेव्स, ठीक है, लगभग 90 देशों में यहाँ पे रजिस्टर्ड हुए हैं। अब दोस्तों यहाँ पे दूसरा डेटा हम समझते हैं, जो मैंने आपको पहले बताया था कि कहीं कहीं जो था हीट वेव्स जो थे वो 24 दिन हुआ करते थे, 10 दिन हुआ करते थे, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो आप ये देख के ताजुब हो जाएंगे, आपको समझ में आएगा कि बाप रे ये कितना ज़्यादा यहाँ पे डिफरेंस है। आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पे जो लैटिन अमेरिका में सूरीनाम करके एक यहाँ पे देश है, ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों क्या था कि पहले 24 दिन पड़ते थे, अब कितना हो रहा है दोस्तों स्ट्रीम डेज एक सौ बयासी दिन हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे आप देखेंगे दोस्तों इक्वाडोर देखेंगे तो पहले कितना था 10, अब कितना हो रहा है दोस्तों 180। पहले कितना था दोस्तों 33, अब कितना हो रहा है दोस्तों एक सौ चौहत्तर, ठीक है। आप देख, देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों, ठीक है, सल्वाडोर पहले कितना था 15, अब कितना हो रहा है एक सौ तिरसठ, ठीक है दोस्तों। इस तरीके से जो देश हैं वहां पे ये प्रॉब्लम आ रही है। अब दोस्तों सबसे बड़ी चीज़ ये है कि हम इस पर क्या कर सकते हैं, ठीक है। इस पर दोस्तों, दोस्तों दो तीन चीज़ें हो सकती हैं। सबसे पहली चीज़ कि हम खुद, दोस्तों आपको मैं बताऊं जो सिंगापुर है, ठीक है, वहाँ पे बहुत सारी जो ऑफिसेज होते हैं, आपको पता है कि सिंगापुर जो है वहाँ पे बहुत बड़ी-बड़ी कंपनियों के ऑफिस होते हैं, ठीक है। ज़्यादातर लोग वहीं पे, वहीं पे जाके ग्लोबली अपने बिजनेस को ग्रो करना चाहते हैं। तो वहाँ पे भी जो, जो ऑफिस बनते हैं दोस्तों आप देखेंगे वो ज़्यादातर, ठीक है, वो देखेंगे ग्रास, ऊपर ग्रास उनके होते हैं बिल्डिंग्स के, जिस वजह से आप देखेंगे वो ज़्यादा एसी उसी का यूज नहीं करते हैं। उनका जो इन्वायरमेंट होता है नेचुरली वो क्या होता है वहाँ पे ठंडा होता है। आपको पता है दोस्तों भारत जो देश है यहाँ पे मिट्टी बहुत अच्छी है, ठीक है, यहाँ पे बारिश भी होती है, यहाँ पे हम पेड़ ज़्यादा लगा सकते हैं। लेकिन आपको मैं आपको बताऊं दोस्तों, गांव में जहाँ पेड़ लग सकते हैं, पेड़ लगाने में क्या है, आपने एक पेड़ लगा दिया, थोड़ा बहुत ध्यान दे दिया, पेड़ बड़े हो जाते हैं, लेकिन लोग नहीं लगाते हैं।
पेड़े मतलब वहाँ तो पेड़ लग सकते हैं, लेकिन यहाँ तो शहर है, आप देखेंगे, मैं एक एग्जांपल आपको दे रहा हूँ, यहाँ पे जो ये करते हैं, ये तो शहर है, यहाँ पे नेचुरली वो चीज़ों को ठंडा करते हैं। ये चीज़ें हो सकती हैं कि हम, ठीक है, हम पेड़ लगाएंगे, लेकिन ज़्यादातर छोटे-छोटे पेड़ ऐसे लगाएं जो हमारे आसपास के इन्वायरमेंट को ठंडा रखें। इससे क्या होगा दोस्तों, अगर सब ये करेंगे तो जो ने-, जो इन्वायरमेंट का टेम्परेचर है कुछ तो कुछ वहाँ पे कम होगा। दूसरा दोस्तों कि टेक्नोलॉजी, ठीक है, कि कुछ तो ऐसा होना चाहिए, ठीक है, जो वैज्ञानिक संगठन है, कई सारी संस्थाओं को मिलके कुछ तो इस पर सोचना चाहिए, भैया ऐसा क्या करें जो अभी कुछ तो राहत लोगों को मिल सके, चाहे हम कुछ तिकड़म लगाएं, कुछ भी लगाएं, लेकिन या हम ग्लोबली हम उसको ठंडा करें, ठीक है, कुछ ऐसे इन्वेंशन करें जिससे जो ग्लोबल वार्मिंग है कुछ तो कम हो, ठीक है, टेम्परेरी के लिए बा-, बाद हम पेड़ लगा के कम करेंगे, लेकिन कुछ तो कम होना चाहिए। इस पर वैज्ञानिक ही कुछ कर सकते हैं। दोस्तों आपको पता है कि बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम आए हैं जिसमें लोगों ने काम किया है, तो ये चीज़ें यहाँ पे हो सकती है। तीसरी चीज़ क्या है दोस्तों कि पेड़, मतलब जब भी बारिश आए, ठीक है, हम बहुत सारा पेड़ लगा सकते हैं। मैं दोस्तों बताऊं कि मैं कुछ लोगों से मिला हूं जिन्होंने बारिश में बहुत सारे पेड़ लगाए, और पेड़ों की वजह से क्या था दोस्तों, जैसे आप गांव में कभी जाएंगे जहाँ पे बहुत सारे पेड़ हैं, कितनी भी गर्मी पड़े आप अ-, छांव में चले जाएंगे, वहाँ पे आपको ठंडा महसूस होता है, तो वो टेम्परेचर को क्या करता है दोस्तों, कम करता है। तो यहाँ पे हमें कुछ ना कुछ तो ऐसा करना होगा जिससे हम इस पर कर सकें, ठीक है, हमारे पास ऑप्शन नहीं है, लेकिन कुछ तो हमें चाहिए, वरना आप देख रहे हैं कि जिस हिसाब से हीट वेव्स बढ़ रहे हैं, कहीं कहीं एक सौ अस्सी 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 दिन पड़ रहे हैं, तो वो चीज़ें नहीं झेली जा सकती हैं। तो दोस्तों ये छोटा सा लेक्चर था, अगर आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.